आज हमारे साथ एक ऐसी महिला हैं जो नारी शक्ति को एक अलगी स्थर पर ले आती है नमस्कार आज मैं राहूल गर्ग आपके साथ फोर्थ कॉलम के साथ जोड़े रहे हैं आप पहली बार आज हमारे साथ एक ऐसी महिला हैं जो नारी शक्ति को एक अलगी स्थर पर ले आती है जो ने आठ यहां पर रहरी आठ सो महिलाओं का काम करने का तरीका वे उनके साथ रहकर उनको प्रोज़साइद करने के अलगी जोश दिखाया है मैं आपको मिलबान चाहूंगा ऐसी ही महिला से जो इस कारे में सबसे प्रगतिशील और महिलाओं के लिए एक अलगी मिसाल काइम कर रही है मैं आपको इंट्रिड्यूस कराऊंगा मैं शावाना जी से नमस्कार मेरा नाम शावाना है और मैं यहीं पे पाली बड़ी हूं यहीं इसलम में ही रहती हूं और मुझे शोशल वर्गर बनने का शौक है और मैं पूरी कोसिस करूंगी कि मैं अपनी समाज सुधार में अपन सद अपने महिला अपने सलम की मलाओं का भी साथ दूँ शवान जी आप पहले यह बताएं कि आपको इतनी हिम्मत कहां से मिली कि मतलब आप इतनी सारी महिलाओं को एक साथ इकटा करके उनके साथ आप खड़ी हैं और वो भी इस मतलब 21 सदी पे जब जहां लोग एक दूसर को इम्मत कहां से मिली कि आप जब मैं चोटी थी और यहां पर जब मैं रहती थी मैंने देखा कि महिलाओं के साथ बहुत ही जादा गलत वैवार हो रहा है लड़की आए लिंक भी करती हैं जैसे कि आगर घर में कुछ खाने पीने के लिए हैं तो यह भी चीज मैंने देखा कि बड़ी हो कि मैं इस बदलाव को चेंज करूंगे और हमारे यहां पे मारे सिलम में ज़्यादा तर यह देखा है मैंने कि लड़किया नाइन आट वी तक पढ़ लेती है तो कहती है बस रहने तो बहुत पढ़ाई कर लिए आगे नहीं पढ़ना है क्योंकि टीनिजर एज इसके बाद मावाब सोचते हैं कि लड़कियों के इंदर कोई वदलावा होगा उस महिने में उसको संभालना बहुत ही मुस्किल हो जाता है इसलिए वो जादातर लड़कियां को आठवी क्लास तक पास करने के बाद उनको आगे पढ़ाई के लिए नहीं बेजती है और मैं घर चोड़के भाग जाती है इसी कारण क्योंकि मावाब उनका सपोर्ट बिल्कुल नहीं करते हैं तो मैंने यह सब चीजे बहुत सारी चीजे देखा है तो मैंने यह सोचा कि मैं अपने स्लम में रहकर अपना एक समास से भी करूंगी और बताऊंगी कि लिंग भेद में मैंने बारवी पास की तो मुझे यहां पे रुपांतरन जिसका नाम रुपांतरन का मतलब समझते हुआ बदलाव तो उन्होंने मुझे बोला कि महिलाव के अंदर कैसे बदलाव लाना चाहिए मैं जब चोटी थी मैं अपनी मम्मी को लेके कई महां पे जब पहले हमारे मैं मैं OVC में आती हूं तो मुझे फीस वगेरत मिलती थी तो मम्मी को साइन करना नहीं आता है मम्मी बोली मुझे साइन करना नहीं आता है तो पैरेंस ने मुझे डाटा कि गलत बात है साइन नहीं करोगी तो फिर तुम्हें पैसे नहीं मिलेगा तो टीचर ने मुझे पैसे कि अगले दिन पिर मैंने सुचा कि मैं यहां आउंगी जो लोगों को साइन नहीं करना आता है, उनको सिखाऊंगी, मैंलाओं की बाहर का रास्ता दिखाऊंगी की काम भी जरूरी है, बढ़ाई की कोई उमर नहीं होती है, इसलिए मैंने एक गुरूप बनाया, उस गुरूप कोई उख से करお है तो मैं पूछना चाहाँँगा आप से कि आप कहां तक पढ़ी है? में आप मारत स्थे हैं कोधि का है कि ये शिक्षा में बॉत जब सी और आपको वजइवा बात समझ आहीं किग देश्त होना इस देश में कितना जुरूरी है एजुकेशन बहुत जुरूरी है बिना एजुकेशन की कुछ नहीं है अगर तुम बाहर अगर किसी के सर्वेंट का भी काम करते हो तो वहां भी अगर कोई मतलब उनका मालिक है अगर कहता है कि मुझे वह फाइल लागे दे तो उससे समझ में कौन सी और आख बूलेंगे पीली कलर की फाइल ले आना काली कलर की अपीली कलर की फाइल में हर तीन फाइल पड़ी कौन सी फाइल लानी है यह तो नहीं पता उस फाइल के पर कोई नाम तो लिखा होगा तो इसलिए एजुकेशन बहुत जरूरी है है और मैं आप से भी इस लड़की के अंदर बदलाव आया तो इनको देखे औरों को उन्होंने मेरे एक्जामपल दे रखा है इस बंदू के अंदर उन्होंने मेरा एक्जामपल दे रखा है बदलाव क्योंकि मैं पहले बहुत डरती ती जिगाती थी उनके साथ रहे कि बहुत काफी चीजे मिली अनुदल दरह बिदम खाटम इभी हो गया है मेरा तो बिल्कल एक डर लगता मुझे तो इस लम जैसे आप ने पताया गुढ़ ने वी महिलाए रहे हिं तो बेसिकल्य कितना कमा पाती है और कितना मतलब खर्च कर पाती है मतलब जो खमाती है वही अपने उपर कर पाती है मतलब उससे अपना कितना गुजारा कर पाती है घर का उनका गुजारा कैसे चलता है घर तो बहुत मुस्किल से चलता है अगर अब क्या बोलू मैं आपको 5000 रुपे सेलरी होती है इनकी 5,000 में इनका room rent भी जाता है बहुत कम लोग हैं जो यहां पे इनका अपना घर है रूम रेंट भी जाता है यहां पर 25 रुपर रूम रेंट है 500 रुपर विजली भी ले तीना जार तो मैने का देना है तो ऐसे में यहां पर वगयरा नहीं आते हैं जो मतलब इधर बस वोट के लिया आते हैं यहां पर वैसे भी आते हैं तो थो के शार हो अमारे नरेस यादव जो केजिवाल की तरफ से है, जाडू की koval है, वह आते हैं तीसरी बार उन्होंने यहां पर आके अपना काम खतम गए दिया, यहां पर पानी की दिक्कत थी बहुत जादा, बाहर टैंकर लगा हुआ था, वहां लोग जाते थे, एक्सिडेंट हो जाते थे, बहुत जारे, बच्चे की काफी मतलब दिती हो गई है, गाड़िया चलती है, बगल में रोड में पानी होता था, तो उसकारण काफी लोगों के जान चली गई है, कोई और राजनितिक बंदा आता है, यहां पर, कोई और राजनितिक पार्टी का, अभी तक तो मैंने देखा, लेकिन मैं नरियस यादब जी को जानती हूँ, उनके साथ ही मैंने मतलब थ सब के सब वोट देंगी बारा मही को, और एक चीज़ यह भी पूछी थी मैं को आप से, कि जैसे आपने बताया कि जो इनको फंडिंग कर रहे हैं, बिसिकली रुपान्तरन को, तो यह आपकी जो रुपान्तरन है, यह क्या रिजिस्टर्ड है, एंजियो, एटी जी भी और जी जानती हूं लेकिन उनका काफी सालों से है, और आप यह बताएं कि जैसे आप खुद एक नारी हो कि आप बच्पन से यह रही हैं और आपने इतना स्ट्रगल देखा है, मिलाप आपने बारवी में देखा कि पढ़ना कि इतना इंपोर्टेंट है, उससे वज़ीवा मिल पढ़ने के बाद ही कुछ बंदा आगे बन पाता है, तो आप जितने चोटे-चोटे बच्चे हैं इनके लिए क्या मतलब कहना चाहेंगी, आप इनके लिए कुछ ऐसी सोविदा आप एंजियों को बोलना चाहेंगी, आप नहीं मतलब जो इनको एक कोई देना चाहेंगी सं स्लम के अंदर काफी सारे लोग हैं, जो मतलब बच्चे हैं, जो अभी तक उनको पहने के लिए कपड़े और खाने के लिए नहीं मिलता है, तो पढ़ाई तो दूर की बात है, मावाब बहुत मुस्किल से करते हैं, काफी लोग बिकलांगे जो पने बच्चे को नहीं पाल तो मैं तो यही काऊंगे कि मैंने तो यही सोचा था कि मेरे पास कोई भी एंजियो आएगा तो मैं पहले उनका छोटा से प्ले स्कूल चलाना चाहूंगी, लेकिन मैं सरकार से ही काऊंगे कि जो बच्चे हमारे स्लम में आएं, देखें, यहां पे बहुत लोग हैं अभी भ पच्चे अच्छे हमारे स्चोल में एडमिशन के लिए भोल रखा हैं तो इनके माँ को भी मतलब थोड़ा सपोर्ट करें क्योंकि आदमिशन तो हो जाएगा फिर एक ड्रेस आ जाता है वो उस नवाफ नहीं कर पाते तो इन सब में आफोर्ड ने कर पाते हैं तो मैं तो य चैना का मतलब है कि बदलाव होना चीह और थोड़ा इंको जादा मिलना चीह तो जैसे कि आपके बंदे इधर आते हैं आपके विदायक आते हैं आपकी पानी की समस्ष्या निका तो आपको यह पता होगा कि आप पाटी ने यहां पे मौडन स्कूल बनाया जितने सरकारी स्कूल बनाया है, जो सुविधा हैं प्राइवेट स्कूलों को मिलती थी, वही सुविधा हैं अब सरकारी स्कूल के बच्चों को मिलेगी, उनको अच्छे कपड़े, अच्छे किताब, मतलब सही तरीके दे किताबे, उनका कंप्यूटर लाब, इन सब में तरक्की हुई है, कितने हैं के प्रतीशत बच्चे हैं जो अभी मतलब सरकारी स्कूल में दाखला ले रखे हैं या फिर लेंगे, दबाने ले दिनों में क्योंकि अभी सत्र स्टार्ट होने वाला है, स्कूली का, तो 80 परसंट बच्चे तो एडमिशन ले चुके हैं, 20 परसंट बागी है भी, पड़ाते नहीं है, साधिकर आते हैं, यहां अभी भी लिंग भे दे हमारे समाज में, और मैं एक्जांपल भी दोंगे, जब हमारा यहां पर सेंटर चल रहा था, रुपांतरन का, मैं जब जाती थी बुलाने के लिए कि चलो, क्लास ले लो, तो उनके माँ मुझे यह कहते हैं, यहां बिल्कुल बदलाव नहीं है, मतलब जैसे एक लिंग बेद पर होना चाहिए, वो बिल्कुल नहीं है, गलत रास्ता दिखा रहे हैं कि नहीं, आठी तक पास कर लिया है, तो साधी हो जाने चाहिए, बहुत छोटी उमर में साधी गया देते हैं, जिन से लड़के बिमार होके मर जाती है, दिल्ली में रहने के बावजूद ऐसी रूड़िवादी सोच के लिए आप क्या कहेंगी, मैं तो यही कहूंगी कि सोच को बदला जाए, खतम किया जाए, क्योंकि लड़का लड़की में कोई फर्क नहीं है, लड़की भी कर सकती है, जो लड़का क आप चावला या फिर सुनिता विलिम्स चांद तक गई वही पर यहां पर देखा जाए, तो आठवी पास महिलाओं को यह बच्चों को बेसिकली शादी करने के लिए मजबूर कियाता है, वह भी उनके माबाप के दवारा, मतलब यह सोचने वाली रूड़िवादी सोच को कैसे हटाए जाए वह भी दिल्ली जैसे शहर में बहुत बड़ी समस्य अभी चल रही है, आपका उमर करती है, साट साथी, आप कोई काम करती है घर पे, गरी पे रहते है, चुड़ दिया पर कट, आपका बेटा, एक बेटा करता है, मेरा भीदारी के काम, एक दार उपीदा परिशन करता है, उसकी बच्ची भी घर पे, तीन-तीन पीयर में रहती है, मा भी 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 बहुते है, तो घर का करती है, अब घर का कैसे बीटा करता है, एक बीटी है, तो थोड़ी चार-पाचाजार रुपी ले आती ही, गूटी से घर के बास, तो टोटल आईउ कितनी है, इनकम होई, दस-धार आजार रुपी की इनकम है, घर में रहने वाले सादस्ये, घर में रहने वाले है अब कौन है, एक लड़की चूटी वाली है, तीन-लड़की साधि कर दी है, और बड़े लड़का की जो दार्भी पीता, उसकी भी नहीं हा रही, बच्ची भी यह तीन या कुछ बेटारी कर लीता है तो दस अजार में मतलब जो आप बता रही हैंगर बैटी कुछ लिया तो मतलब मान लेते हैं 5,000 पंदरा हजार आपकी कि यह तो पंदरा में इतने लोगों का मितलब आपको कैसे लगता है कि इतने दिली में एतना चली नडकी तो बेटा है अंकल है ज़ा नगजいる कि नदी है इस यह निवा कि मैं कि आप इतना खर्ट में तिल्ली में आप रहे हैं और जहां पर आप पहले काम करती थी पहले कितने आपने पकड़े हुई थे गर एक ही जागी करती थी मतलब आपने जब से छोड़ा है तब से परिसानी बढ़ गी है कोई तो लड़का कभी लग गया बिल्दारी का कभी नहीं लगा और लड़की तो अभी साली निलुगा दो तीन मेहना से जाने लगी चोटी वैली तो पांचाजार रुपी लाती उसमें क्या हो तो कुछ नहीं तो क्या पूनम चोंहान अप क्या काम करती बुछाव में काम करते दोस्रा काम भी करते हैं कि दर रे दाव चलिए बच्चे का भी लाज करा रहे हैं उसके पहरों में दिक्ट है मतलब पैदाई से उसके दोनों पैर टेड़े हैं एक तो हमने करा लिया एक रह गया है तो इसमें सड़ जो है की पैसे नहीं हो पा रहे इसलिए मैं इलाज नहीं करा पा रही तो मैंने सोचे कि एक दो काम कहीं मिले तो मैं निकाल के टेम करके आँ जो इसकी दवा का खड़चा चले तो यह एंजी रुपांतर जो एंजी है इसने मतलब आपने इनको बताया अपनी समस्या बताई कि हां मेरा बेटे को यह बच्पन से दिक्कत है बताई थी सर पर किसी न इनको इसने यहां बोल गया उनका यह जो कि अनों काफी मदद करी थी हमारी तो उनका जो अब केस चेंड़ाय ने बंद करा दे उन्होंने रचाते भी उन्होंने बच्पर कराने के बाद मैं फिर में अपनी तरफ से कराया है और करा रही हूँ और जब तक मेरा दम रहेगा में कराऊंगी मेरा नम सुमन सोनी है मेरी आई हुए 23 अब कहां काम करती है सर मैं तो वैसे हाउस वाइफ हूं लेकिन पार्ट टाइम जॉब करने के लिए मैं को कितना कमारे थी उसमें कोकिंग में सर उसमें साड़े चार अजार आपके पती मेरे हस्बंड लेवर हैं उनकी तो सैलरी है 10,000 रुपे मतलब 14,500 महीने का आप दोनों कमाती है तो खर्चा चल जाता है दिली में सर चला न पढ़ता है एक्शली रेंट पर रहते बच सैंट अज़ित अट करना पढ़ Creator तो इसमें तु में ज़्यादा खराब हो से रिजैन ले लिया तो करना पहरो मेराlarını उसको पढ़ाना है और बहुत मुष्किल सर मेरा a तो आज इसलम में आके में को यह परचला कि असिक्षित होना कितना बड़ाद दिल्ली में जहां कि 5-6,000 रुपे महीने कमाने वाली ओरतों को इतना संगर्श मतला अपने जीवन में वितीत करवाना पड़ा है किसी कोई सीमा नहीं है यहां पर में को देखने को लगा 75 साल की जो महीला हैं वो अपने आपको कैसे जी रही है जो 20 साल की भी है वो कैसे अपने आपको सर्वाइव करवा पा रही है बहुत बड़ा एक कोशन मारक अभी तक है इतने मतलब सरकार द्वारा या फिर NGO द्वारा इनको बेफकू बना के इनसे पैसे हड़ पे जा रहे हैं और कोई ब्योरा अभी तक नहीं है इनसे दो दो तीन तीन लाक रुपे एंट लिये गए हैं और इन महीलाओं का यही है कि इनको वापिस हो पैसे तो कम सका मिल जाएं चाहे उनका ब्याज मिले या उनसका प्रॉफिट मिले ना मिले उनसे उसको मतलब नहीं है तो यही देखने गर पे काम करती हैं और 5-6,000 रुपे में अपना जीवन वितीत करती हैं जिसमें यह अपने बच्चों अपने पती समय सबकी रखवाली करती हैं नारी शक्ति का मतलब यही है कि आज के टाइम पे जो अपने घर को पूरा बनाएं अपनी सोसाइटी को बनाएं और अपने ब